हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं drnaynar, आप देख रहे हैं nvasavhomoeo। आज की मेडिसिन है ARUM TRIPHYLLUM। इसका कॉमन नेम है इंडियन टर्निप और इसका फैमिली है एरेशिया और इसके प्रूवर हैं डॉक्टर जीन्स। आइए इसके फिजिकल जनरल को देखते हैं। फिजिकल जनरल सिम्टम्स में कहता है children refuse food and drink on account of soreness of mouth and throat. तो ये बोल रहा है कि बच्चे या फिर बूढ़े, यहाँ चिल्ड्रन लिखा है बट इससे ये मतलब नहीं है कि ये केवल चिल्ड्रन में ही काम करेगा। मेडिसिन को सिम्टम से सरोकार है। अगर सिम्टम मिलते हैं, चाहे वो बच्चे के हो या बूढ़े के हो, जवान के हो, लेडीज के हो, वो काम करेगा। तो यहाँ बोलता है कि पेशेंट, आ, खाना पीना रिफ्यूज कर देगा, नहीं खाना चाहेगा, और उसके पीछे का कारण ये होगा कि सोरनेस ऑफ माउथ और थ्रोट, उसका मुख के अंदर जो है इनर माउथ, उसमें क्या होगा, एक सोरनेस होगा, <clears throat> यानी कि एक रॉनेस के साथ जो दर्द होता है, जैसे ताज़ा कहीं पे इन्फ्लामेशन हुआ हो, एक्यूट इन्फ्लामेशन कहीं पे डेवलप हुआ हो, तो वहाँ पे एक दर्द जो महसूस होता है उसे सोरनेस कहते हैं। यह माउथ और थ्रोट, गले के अंदर देखने को आपको मिलेगा और ऐसा मर्कसोल में भी है। आर स्लीपलेस, और संभवतः है कि इस तरह का दर्द जिसको मुख के अंदर और गले के अंदर होगा वो बिल्कुल नहीं सो पाएगा। नेक्स्ट बोलता है नोज, यानी नाक का क्या सिम्टम्स आएगा। Coryza, acrid fluent, nostrils raw. अब कोराइजा यानी जुकाम जो उसका होगा कैसा होगा, एक्रिड, उसमें एक जलनशीलता होगी, और फ्लुएंट यानी लगातार वो बिल्कुल बहता ही होगा, और नॉस्ट्रिल इससे क्या हो जाएगा, रॉ हो जाएगा, that is soreness. जहाँ रॉनेस होगा वहाँ पे सोरनेस भी आपको देखने को मिलेगा, जैसे हमने ऊपर पढ़ा। तो यहाँ भी एक सोरनेस आपको नाको, नाक के अंदर भी पेशेंट ज़रूर फील करेगा, चूँकि वहाँ एक रॉनेस का हम लोग को सिनेरियो नज़र आ रहा है। नोज में ही नेक्स्ट बोलता है nose feel feels stopped up in spite of water discharge, compare Ammon carb, Sambucus और सिनेप्सिस नाइग्रा।
सिन एन जो लिखा है इसका फुल फॉर्म होगा Sinapis nigra, S I N A P I S N I G R A, Sinapis nigra. Sneezing aggravate at night. तो नोज क्या होगा? Nose feels stopped up in spite of water discharge. और ऊपर तो आपने पढ़ा कि ये फ्लुएंट डिस्चार्ज होगा, एक्रिड फ्लुएंट डिस्चार्ज, लेकिन कभी ये होगा कि फ्लुएंट डिस्चार्ज होते होते क्या होगा, नाक जो है बंद हो जाएगा, वो डिस्चार्ज जो पानी का हो रहा था वो बंद हो जाएगा, और उसके साथ साथ क्या होगा, छींक आने लगी, और यह छींक कब बढ़ जाएगी, रात को। नेक्स्ट नोज में ही बोलता है acrid ichorous discharge excoriating inside of nose, alae and upper lip, arsenic allium cepa. तो बोल रहा है कि डिस्चार्ज उसी तरह ऊपर जैसे डिस्चार्ज बताया, एक्रिड होगा, इकोरियस होगा। एक्रिड यानी छीलने वाला, इकोरियस तीखा discharge. Excoriating inside the nose, ऊपर के ही बात को बोल रहा है कि नॉस्ट्रिल रॉ हो जाएगा, उसी चीज़ को यहाँ बोल रहा है कि इनसाइड the nose को क्या करेगा, वो एक्सकोरिएट कर देगा यानी छील देगा। एलाई यानी होता है नाक का बाहरी जो नथुना है वो, और अपर लिप। बिल्कुल यह जो एक्स यह जो डिस्चार्ज है, नेजल डिस्चार्ज है, वाटरी नेजल डिस्चार्ज, ये जहाँ से भी जाएगा वो क्या करेगा, वहाँ पे छील देगा वो, और एक रॉनेस, एक सोरनेस डेवलप कर देगा। ऐसा आर्सेनिक और एलियम सिप्पा में भी आप लोग अगर पीछे देखते हैं जा कर के तो ऐसा सिम्टम्स उसमें मिलता है। फिर आर्सेनिक के अलग सिम्टम्स है और एलियम सिप्पा को इससे अलग करने के अलग सिम्टम्स है। उस पर भी आप पीछे की तरफ जाएंगे तो आर्सेनिक और एलियम सिप्पा के प्रॉपर अलग-अलग वीडियो बने हुए हैं, तो आप उसको भी जाके देख सकते हैं। आर्सेनिक में आ, आर्सेनिक का जनरली ये होता है कि उसकी प्यास जो है बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा पानी पीता है वो, और उसमें एक बेचैनी होगी, और साथ-साथ उसकी जो है सिम्टम्स जो है वह नाइट में उसकी सिम्टम्स बढ़ती है टू ए एम के आसपास, दो बजे रात के आसपास, बारह बजे से दो बजे के बीच में बढ़ता है। एलियम सिप्पा में भी एक्सकोरिएटिंग होता है डिस्चार्ज, और इसका पेशेंट जो है वह ओपन एयर में अच्छा फील करता है।
देखिए डिटेल में नहीं जा सकते, वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। नेक्स्ट में आते हैं constant picking at the nose until it's bleeds, boring with the finger into the side of the nose. अब ये constant picking at the nose until it bleeds, ये सिम्टम जो है बिल्कुल बोल्ड में लिखा हुआ है। यानी ये सारी जो सिम्टम्स अभी हमने ऊपर पढ़ा, ये सारे सिम्टम्स के साथ यह एक इसका पिकुलियर सिम्टम्स मिलेगा कि वो बराबर नाक को जो है क्या करेगा, वो बराबर नाक को पिकिंग करते रहेगा, यानी नाक को उसको क्या कहते हैं, उंगली करना। नाक में क्या करेगा, उंगली करेगा, और तब तक करेगा जब तक उसमें से खून ना आ जाए। तो boring with the finger into the side of the nose, और बार बार उसी चीज़ को बोल रहा है कि साइड, नाक के साइड में भी जो है उसमें उंगली वह लगाते रहेगा, नाक को कुरदते रहेगा और इस तरह कुदरेगा, इस तरह वह उंगली करेगा कि उसमें से खून निकलने लगता है। नेक्स्ट सिम्टम बोलता है फेस का, patients pick and bore into the raw bleeding surface though very painful, scream with pain but keep up the boring in diphtheria, scarlatina and typhoid. यह एक अजीब सिम्टम आपको देखने को मिलेगा कि इस पेशेंट को दर्द तो होगा, patient pick and bore into the raw bleeding surface though very painful, though यानी होता है जबकि, जबकि यह बहुत ही दर्दनाक है। क्यों? क्योंकि जो नाक पहले ही से रॉ हो चुका है उसमें एक सोरनेस डेवलप हो गया है। क्यों सोरनेस डेवलप हो गया? एक्रिड और इकोरोअस डिस्चार्ज के चलते, जिसके चलते क्या हुआ, नाक का अंदर छिल गया है पूरा सरफेस, और वहाँ पे क्या हो गया है, एक रॉनेस, एक सोरनेस डेवलप हो गया है। उसके बाद भी उसमें ही बराबर उंगली करते रहेगा और स्क्रीम्स विथ पेन, और चिल्लाएगा, दर्द इतना होगा कि उस दर्द से चिल्लाएगा, फिर भी यह उसमें उंगली करते रहेगा। और फिर नेक्स्ट में लिखता है in diphtheria, scarlatina and typhoid. अब ये तीनों बीमारी से इसका कुछ लेना देना नहीं है। जिस भी रोग में इस तरह के सिम्टम आपको मिलेंगे I think यह एक मेंटल सिम्टम के तरह को, मेंटल सिम्टम आप इसको as a mental mental symptom इसको डील कर सकते हैं। चूँकि कोई व्यक्ति अगर दर्द में है फिर भी वो खुद को दर्द दे रहा है तो यह एक मानसिक स्थिति को दर्शा रहा है और इससे कुछ लेना देना नहीं है कि इस तरह का सिम्टम डिप्थेरिया में आ रहा है कि स्कारलेटिना में आ रहा है कि टाइफाइड में आ रहा है। बट अब यहाँ पे लिख दिया है डिप्थेरिया और स्कारलेटिना, तो हम इन दोनों को भी डिस्क्राइब करते हैं कि डिप्थेरिया में क्या होता है। तो डिप डिप्थेरिया जो है, डिप्थेरिया में एक थिक सीट ग्रे मैटर का डेवलप हो जाता है कहाँ पे, बैक ऑफ थ्रोट, जो क्या करता है, मेकिंग ब्रेथिंग हार्ड, यानी सांस लेने में तकलीफ पैदा करता है। A sheet of thick grey matter cover the back of throat making breathing hard. तो इसका पिक्चर भी यहाँ डाल दे रहे हैं, आप देखिए कि ये इस तरह का एक सिनेरियो डेवलप होता है थ्रोट के अंदर। तो इस केस में अगर इस तरह के सिम्टम आते हैं तो उसमें भी ये मेडिसिन थिंकेबल है। नेक्स्ट में है स्कारलेटिना। तो स्कारलेटिना क्या है, एक स्कारलेटिना एक बैक्टीरियल इलनेस है जो स्ट्रेप्टोकोकस नाम के बैक्टीरिया से डेवलप होता है और इसमें भी थ्रोट और माउथ जो है उसमें एक रॉनेस सोरनेस डेवलप होता है और ये जनरली जो है <clears throat> और ये जनरली जो है children from five to fifteen year of age इनमें जनरली पाया जाता है। और इसका भी पिक्चर मैं डाल दे रहा हूँ, आप उसको भी देख सकते हैं। नेक्स्ट इसी में कहता है pick lips until they bleed. ये भी जो है एकदम बोल्ड लेटर में लिखा है, यानी वह जो है आपका जो लिप है यानी ओठ है उसको क्या करता है, वो खुरदता है और तब तक खुरदता है जब तक उसमें से खून नहीं निकल जाए। खुरदने का एक इसको जो है अजीब सा एक धुन सवार है, देख सकते हैं, और यही इसका बोल्ड सिम्टम्स में है। Corner of mouth sore cracked bleeding with malignant tendency condurango. तो कॉर्नर ऑफ माउथ जो है वो क्या होगा, सोर होगा, उसमें भी सोरनेस सोरनेस होगा, क्रैक्ड होगा, फटा होगा और उसमें से भी खून निकलेगा। ऐसा कंडुरांगो में भी है। कंडुरांगो इसकी अच्छी दवा है सोरनेस ऑफ माउथ का, कॉर्नर ऑफ माउथ का। Bites the nail until finger bleeds, और यह नाखूनों को भी काटते रहता है दांत से जब तक उसमें से खून नहीं निकल जाए। ये एक इसका सिम्टम्स है कि ये जहाँ पे भी बाइटिंग या पिकिंग कर रहा है वो तब तक करता है जब तक उसमें से खून नहीं निकल जाए, इवन वो दर्द से चिल्ला रहा है फिर भी। The sore mouth and nose are guiding in malignant scarlatina and diphtheria. फिर से ये बीमारी का नाम इसमें घुसा दिया है, लेकिन बीमारी के नाम से कुछ लेना देना नहीं है। The sore mouth and nose are guiding in the malignant scarlatina and diphtheria. ऊपर वाली बातों को लिख रहा है कि सोरनेस ऑफ माउथ और नोज जो है गाइडिंग सिम्टम्स के रूप में आप इसको ले सकते हैं। किस केस में? मैलिग्नेंट स्कारलेटिना एंड डिप्थेरिया के केस में। वैसा स्कारलेटिना और डिप्थेरिया जो थोड़ा भयावह कंडीशन में पहुंच गया हो। नेक्स्ट में बोलता है throat, aphonia complete after exposure of north west wind, aconite, hepar sulphur from singing, argentum nitricum, causticum, phosphorus और सेलेनियम। एफोनिया यानी होता है बिल्कुल आवाज़ का बंद हो जाना, और ये कब होता है? ठंडी हवा लग जाने से। ऐसा एकोनाइट और हिपर सल्फर में है। सिंगर्स लोगों के बीच में भी देख सकते हैं ऐसा aphonia, argentum nitricum, causticum, phosphorus, selenium. फिर इन सारे मेडिसिन्स के जो सिम्टम्स हैं उसको भी कंपेयर करके देखना होगा कि मैक्सिमम सिम्टम किधर इंडिकेट कर रहे हैं। नेक्स्ट में बोलता है क्लर्गीमैन सोर थ्रोट, उसी चीज़ को बोलता है क्लर्गीमैन, यानी यहाँ पे है पुरोहित, पादरी, फादर जिसको बोलते हैं। Voice hoarse, uncertain, uncontrollable, changing continuously, worse from talking, speaking और singing. Orators, singer, actors. Orators यानी होता है वक्ता, यानी भाषण देने वाला। फिर से वही सारी बात है कि वॉइस क्या होगा, सोर थ्रोट होगा और वॉइस क्या होगा, फटा फटा होगा, अनसर्टेन होगा, अनकंट्रोलेबल होगा। वो एक फिक्स रिदम में या फिक्स टोन में नहीं होगा, टोन उसका बदलते रहेगा क्योंकि सोरने से कभी ज़्यादा कभी कम। इवन अभी जस्ट पीछे पड़े कि एफोनिया भी हो सकता है, कभी कभी बिल्कुल लॉस ऑफ वॉइस भी हो सकता है। और ये सारी चीज़ें कब बोर्स हो जाती हैं ज़्यादा बोलने से, गाने से। सिंगर एक्टर में भी ये सारे सिम्टम्स मिलने पे और सोरनेस, रॉनेस प्लस जो डिस्चार्ज ऑफ फ्रॉम नोज था वो सारी चीज़ अगर मिले तो इस मेडिसिन के बारे में हम लोग इंडिकेशन के तरफ जा सकते हैं। नेक्स्ट बोलता है माउथ।
Saliva profuse acrid corrodes the mucous membrane, tongue and buccal cavity raw and bleeding. वही चीज़ बोल रहा है, जस्ट अभी हम लोगों ने पढ़ा थ्रोट में, थ्रोट के जस्ट ऊपर फेस का लास्ट सिम्टम हम लोगों ने पढ़ा था, लास्ट से एक फर्स्ट सिम्टम जिसमें बोलता है कि corner of mouth sore crack bleeding, उसी चीज़ को लिखता है जिसमें with malignant tendency to condurango जो हम लोग पढ़े थे, इसी चीज़ को यहाँ माउथ में लिखता है कि वो सालिवा प्रोफ्यूज होगा और वो एक्रिड होगा, कोरोड्स द म्यूकस मेम्ब्रेन। इसका जो भी सिक्रीशन हो रहे हैं ना, वो या माउथ से हो नोज से हो, उसमें क्या है, उसमें एक एक्रिडिटी है और इकोरियस नेचर का है, और वो क्या कर रहा है, एक्सकोरिएशन क्रिएट कर रहा है। और ये ऐसा आप देख सकते हैं, टंग जो है और बुकल कैविटी, माउथ के अंदर की जो कैविटी वो क्या होगा, उसमें रॉनेस होगा एंड ब्लीडिंग। और ब्लीडिंग क्यों होगा, क्योंकि इसकी आदत है कुरेदने की। और क्यों कुरेद रहा है ये, क्योंकि जो ये जो आपका डिस्चार्ज हो रहा है ना, ये डिस्चार्ज जो है एक्रिड है, तीखा है, एकोरियस है। तो जब भी ये डिस्चार्ज इसके स्किन को टच कर रहा है तो वहाँ पे एक इरिटेशन पैदा कर रहा है, और ये डिस्चार्ज पतला है, वाटरी है, तो उस डिस्चार्ज को ये हटाने के लिए क्या कर रहा है, अपने नखून नाखून का उपयोग कर सकता है, या किसी भी चीज़ को इतना अच्छा से उसको चाह रहा है हटा देने का कि उस वो जो एक इरिटेशन है उससे यह बाहर निकलना चाह रहा है। उस चक्कर में यह इतनी बार ना उस वहाँ पे उंगली इसको करना पड़ रहा है, चूँकि बार बार वो वाटर डिस्चार्ज है। जैसे कि आपने ऊपर ही पढ़ा कि ये वाटरी डिस्चार्ज कैसा है, नोज का first symptom coryza acrid fluent, fluent यानी लगातार आ रहा है, और उसी लगातार जो आ, आ रहा है और एक्रिड डिस्चार्ज है उसको यह स्किन से दूर रखने के लिए, वो स्किन में न टच करे, इसलिए बार बार वहाँ वह उंगली को डाल रहा है। और इस चक्कर में पहले से जो एक्रिड डिस्चार्ज वहाँ के म्यूकस मेम्ब्रेन को डिस्ट्रक्शन दे चुका है, उस चक्कर में और भी वहाँ पे इंजरी हो रहा है। तो नेक्स्ट है, नेक्स्ट कहता है fever, typhoid scarlatina with apathy, scanty और सप्रेस्ड यूरिन, थ्रेटेंड यूरेनेमिया। तो ये टाइफाइड स्कारलेटिना जो बोल रहा है, एक्चुअली टाइफाइड को हम लोग इंटेरिक फीवर बोलते हैं, और इसमें स्कारलेटिना शब्द ये इसलिए ला रहा है क्योंकि स्किन पे जो है ना रेड रेड जो है छोटे छोटे धब्बे आपको उसमें नज़र आएंगे। Rash with small red dots, skin rash. तो ये, ये जो स्किन का जो सिम्टम है, ये सिम्टम देखने में स्कारलेटिना के तरह नज़र आएगा, तो इसलिए टाइफाइड स्कारलेटिना इसको बोल रहा है। एक्चुअली टाइफाइड फीवर होता क्या है? Typhoid fever is an infection that spread through the contaminated food and water. Typhoid एक फीवर है, एक इन्फेक्शन है, इंटेरिक इन्फेक्शन, आंतों में इन्फेक्शन होता है। इसमें ये होता है आपका कॉन्टामिनेटेड फूड और वाटर, यानी सड़ा हुआ या फिर दूषित भोजन और पानी पीने से, समझ रहे हैं ना। तो ये चीज़ इसमें होता है। इसके सिम्टम्स को अगर आप टाइफाइड के सिम्टम्स को अगर ऐसे देखें तो इसमें सिम्टम्स में आपको मिलेंगे कि पेन इन एब्डोमेन होता है, मसल में भी पेन होगा। गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल सिम्टम्स देखें अगर पेट में किस तरह का सिम्टम्स आएगा, ब्लोटिंग यानी वही गैस का बनना, और कॉन्स्टिपेशन होगा, डायरिया भी होगा। कभी टाइफाइड में कभी कॉन्स्टिपेशन होता है तो कभी डायरिया होता है, ये अल्टरनेट देखने को मिलता है। नोजिया और वोमिटिंग टेंडेंसी भी डेवलप होगा। होल बॉडी में देखेंगे तो फैटिग यानी थकान, फीवर, चिल्स यानी ठंडा भी लगेगा, लॉस ऑफ एपेटाइट, और उसको भूख भी नहीं लगेगा। और कॉमन सिम्टम्स अगर देखें तो हेडेक, मसल वीकनेस और skin rashes, red dots, weight loss भी इसमें होता है। टाइफाइड के मरीज का वेट गेन नहीं हो सकता है, कितना भी वो खा ले, इसे खा भी नहीं पाता है क्योंकि उसको भूख ही नहीं लगता है। तो ये सारे कुछ टाइफाइड के सिम्टम्स हैं जिसका यहाँ पे चलते चलते हमने चर्चा कर दिया, और बृहद में तो बताने में फिर वीडियो और भी लंबा हो जाएगा। तो ये बोल रहा है कि टाइफाइड स्कारलेटिना और टाइफाइड आपका फीवर जो है किस बैक्टीरिया के द्वारा होता है? सैल्मोनेला टाइफी, एस टाइफी इसको बोलते हैं। सी फूड के भी खाने से, eating sea food from water source, और बिना हाथ धोए खाने से, अगर जिसको टाइफाइड है उसका टॉयलेट यूज कर रहे हैं, कॉन्टामिनेटेड टॉयलेट यूज करने से भी, तो ये सारी चीज़ें हैं जो एक टाइफाइड फीवर को डेवलप करने में हेल्प करती हैं। और कहता है विथ एपैथी, स्कैंटी और सप्रेस्ड यूरिन। एपैथी यानी होता है उदास, विथ एपैथी, एपैथी यानी उदास होगा, स्कैंटी और सप्रेस्ड यूरिन, बिल्कुल कम पेशाब आएगा और या फिर बिल्कुल सप्रेस्ड दब गया होगा। थ्रेटेंड यूरेनेमिया यानी थ्रेटेंड यूरेनेमिया यानी ये किडनी जो है उसके फेलियर को दर्शाता है, जहाँ पे जो यूरेनीमिया क्या करता है, बिल्डिंग अप करता है toxins in blood, result of severe kidney dysfunction. Kidney ही जिसका काम नहीं करेगा तो ब्लड में जो भी मेटाबॉलिक बाई प्रोडक्ट्स होंगे वो बाहर नहीं निकल पाएंगे। तो ये सारी चीज़ें देखने को मिलेगा। तो इसमें हो सकता है कि आपको अगर सिम्टम्स मिले और भी सारे सिम्टम्स मिले तो ARUM TRIPHYLLUM बेटर इंडिकेट करता है। नेक्स्ट सिम्टम बोलता है skin desquamous in large flake second और third time in scarlatina. Desquamous in large flake यानी चमड़ा छोड़ता है, लार्ज फ्लैक यानी बड़े बड़े चिपड़ी के रूप में चमड़ा आपको स्किन पर से छोड़ता हुआ नजर आएगा। ये सेकेंड और third time in scarlatina. Scarlatina के सिम्टम्स में स्कारलेटिना के साथ साथ ये सिम्टम्स भी आपको देखने को आएंगे, desquamation of large flakes. Relation में देखते हैं useful after hepar and nitric acid in dry hoarse croup cough. Dry hoarse croup cough, कर्कश कफ जो सूखा है बाहर नहीं निकल रहा है, उसमें यूजफुल आफ्टर हीपर और nitric acid. Hepar sulphur, hepar sulph और नाइट्रिक एसिड के बाद सिम्टम्स मिले तो ARUM TRIPHYLLUM अच्छा काम करता है। आफ्टर कॉस्टिकम और hepar sulphur in morning hoarseness and deafness in scarlatina. Scarlatina में अगर डिफनेस है, हॉर्सनेस है और भी सारे सिम्टम्स मिल रहे हैं तो कॉस्टिकम और हीपर सल्फर के बाद यह अच्छा काम करता है। Should not be given low और repeated often as a bad effect often follow. बोला जा रहा है कि लो पोटेंसी में इसको नहीं दें और बार बार इसका रिपीटेशन नहीं करें, इसका बैड इफेक्ट आता है। The higher potency must promote and effective. Higher potency ही इसका आ, देना चाहिए और वही इफ़ेक्टिव है। हायर पोटेंसी यानी 200, 1 M, 10 M according to symptom. जैसा सिम्टम मिलेगा, ज़्यादा से ज़्यादा सिम्टम मिलेगा तो मेंटल, जनरल, फिजिकल सारे सिम्टम्स अगर मिलते हैं तो ही हम हाई पोटेंसी देते हैं। अदरवाइज़ जितना कम सिम्टम मिलता है उतना ही हम लो पोटेंसी के तरफ जाते हैं। तो ये थी आज की मेडिसिन ARUM TRIPHYLLUM. फिर मिलते हैं किसी अगले मेडिसिन में, अगले वीडियो में। थैंक्स।